नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त महारा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चाप्टर नमबर त्री, एचसे पैंड लसियम उसमें अभी प्रैक्टिसेट 12 का क्वेशन नमबर 2 शुरू है क्वेशन नमबर 1 इसके पहले के वीडियो आमने वीडियो में ले लिया है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अन्रो दे कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, शेर करें और बेल आकान प्रेस करें जिससे के आपको आने वाले वीडियो इसके नोटिपिकेशन मिल जाएं अब क्वेशन नमबर 2 क्या है देखें सब्सक्राइब करने के लिए एक में इन दोनों में जो सबसे मतलब दोनों में स्मालेस नमबर है 275, उस नमबर से जो ग्रेटर नमबर है 525 को डिवाइड करिए अब डिविजन कैसे करना है 27, 1 जा 27, 27, 2 जा 54, 52 से ज़्यादा होता है तो 2 से डिवाइड नहीं होगा, यहाँ पर 1 से डिवाइड होगा तो 1 से 275 को अगर हम multiply करेंगे तो यहाँ पर 275 ही आएगा फिर हमें subtraction करना है तो 5 माइनस 5 यहाँ पर 0 होगा 5 से एक borrow ले लिया हमने तो 12 माइनस 7 यहाँ पर 5 यहाँ पर रहेगा 4, 4 माइनस 2, 250 अब 250 से देखे 250 रिमेंडर आ गया है तो division method में ilusti YJP find करने के लिए, जो division method है इसमें हमें जो remainder आएगा उस remainder से पहले जो diviser था उससे हमें divide करना है 275 को हमें divide करना है तो 250 से 275 को अब देखे 25 यहाँ पर 27 25 बशला 25 वन से divide होगा तो यहाँ पे 25 वंजा 25 तो 250 वंजा 250 फिर subtraction करिए तो यहाँ पे 5 7-5 2 2-2 0 रहेगा अब फिर से जो remainder आ गया जब तक remainder 0 नहीं आता तब तक हमें ऐसे ही divide करना है जो remainder आ गया उसी से हमें जो पहले divisor था उसे divide करना है तो 250 को हमें divide करना है अब यहाँ पे 250 को 25 1-25 subtraction होगा है 0 0 नेचे लिले है हमने तो 25-0-0 25-0-0 तो यहाँ पे quotient 10 आ गया है लेकिन remainder 0 है जहाँ पे remainder 0 होता है वहाँ पे जो divisor था जिससे हमने divide किया है वो number HCF होगा अब HCF of HCF of 275 and 525 is 25 इन दोनों का HCF होगा 25 अब इन दोनों का HCF अगर 25 है तो 25 से हमें इन दोनों को divide करना है इन दो numbers को और इसका हमें simplest form जो है वो find करना है simplest form find करने के लिए इन दोनों numbers को हमें 25 से divide करना होता है तो 275 divided by 525 तो 25 से हमने अगर divide कर लिया तो 25 वन जा 25 27 माइनस 25 1 sorry 2 रहेगा 25 वन जा 25 फिर 25 टू जा 50 52 माइनस 50 यहां पे रहेगा 2 5 25 25 वन जा 25 तो simplest form जो है वो आएगा 11 divided by 21 तो यह होगा simplest form नेक्स्ट जो question है question number 2 में second 76 divided by 133 अब देखे 76 और 133 इन दोनों का हमें इसे फाइंड करना है तो औरली हम अगर find करेंगे तो यह दो numbers किसी number के table में आता है और वो number है 19 नैंटीन फोर्जा 76 और नैंटीन सेउन्जा वन तर्टीत्री तो इन दोनों का highest common factor 19 है लेकिन हमें इसे division method से स्वाल करना है तो division method जो पहले हमने इसके पहले जो question लिया है से उसी method से division method से स्वाल करना है तो 133 दोनों से greater number है दोनों में उसे हमें smaller number से डिवाइड करना है 76 से अब यहाँ पे 7 और 13 7 टूजा 14 ज़्यादा होता है तो यहाँ पे 1 से डिवाइड होगा 76 वन जा 76 subtraction करिए तो यहाँ पे 13 minus 6 यहाँ पे होगा 7 यहाँ पे 2 12 minus 7 12 minus 7 यहाँ पे होगा 5 तो 57 यहाँ पे आगा है 57 से फिर हमें 76 को डिवाइड करना है तो 57 वन जा 57 फिर subtract करिए तो यहाँ पे 16 minus 7 9 होगा 6 minus 5 वन नैंटीन अब जो फिर रिमेंडर आ गया फिर उसे हम उससे हमें जो पहले डिवाइजर था उसे डिवाइड करना है तो नैंटीन थ्रीजा फुप्टी से वन तो यहां पर रिमेंडर जिरुवा गया तो HCF जो होगा वो होगा नैंटीन अब HCF अगर नैंटीन है तो इन दोनों का हमें 19 से डिवाइड करना है तो 19 फूर जा और 19 सेवन जा तो सिंप्लिस्ट फॉर्म जो है वो आएगा 4 बाए 7 तो नेक्स्ट जो कॉश्चन है वो है 161 डिवाइड बाए 69 अब HCF डिविजेन मेंधर से फैंड करना है तो स्मालेस्ट नंबर 69 से ग्रेटेस्ट नंबर 161 को डिवाइड करना है तो यहां पर 6 से 16 को डिवाइड करेंगे तो 6 मतलब 69 70 के पास नंबर है तो 7 से भी हम डिवाइड करके चेक कर सकते हैं 7 तूज़ा 14 7 3 जादा होता है तो हमें यहां पर 2 से डिवाइड हो सकता है तो 2 से डिवाइड करें 2 9 जा 18 बारो 1 2 6 जा 12 प्लस 1 13 फिर सब्रेक्शन करें तो यहां पर 11 बारो ले लिया 11 माइनस 8 3 यहां पर रहेगा 5 5 माइनस 3 2 1 माइनस 1 0 अब 23 से जो पहले डिवाइड था 69 को हमें डिवाइड करना है तो 2 3 जा 6 तो 3 से डिवाइड हो सकता है 3 3 जा 9 3 2 जा 6 23 का टेवल अगर हमें आता है तो 23 3 जा 69 तो अब यहां पर रिमेंडर जिरो होगा रिमेंडर जिरो है तो 23 होगा है तो हमें यहां पर लिखना है यह सी फ आफ 161 एंड 69 इस 23 169 और 69 का यह सिफ होगा 23 अब 161 एंड 69 का हमें है simplest form जह है वो फाइंड करना है तो simplest form के लिए देखे को स्टैमिा नंबर को सेम नंबर से डिवाइड करना है वो भी सज़ जे तो अब यहां पर 16 2 1 जा 9 2 को सकता है तो अगर समझो टेबल नहीं तो यहां पर नहीं पता हो रहा है तो यहां पर नहीं पता हो रहा है तो 161 को 23 से से डिवाइड करें तो यहां पर है एक टुए एड़ जा सिक्स्टी तो एट से डिवाइड हो सकता है तो अब यहां पर एड़ से मल्टिप्लाइ करके दीखी एट रिजा 24 बारो टू एट उसा 16 प्लस वन एटीन तो वन एटीफोर ज्यादा हो रहा है तो अब क्या करिए 23 को स से मल्टिप्लाइ करके दीखी तो 7 तो इसा 21 बारो टू 7 तो प्रोटीन प्लस 1 16 161 तो यहां पर 7 से डिवाइड होगा रिमेंडर 0 तो 161 को 23 से डिवाइड करने के बाद 7 23 7 तो 161 23 3 तो 69 7 तो 3 तो सिम्पलेस्ट फॉम अब यह जो डिविजन में तो उसके हमें आवशकत क्यों पड़ी है अब देखे क्या हो सकता है कि अगर किसी नंबर के प्राइम प्रैक्टर्स सुपोज 43 और 47 आते हैं और दूसरा कोई नंबर है जिसके प्राइम प्रैक्टर्स 43 और 49 आते हैं सुपोज तो 43 prime number है 47 prime number है तब जब prime factor इतने बड़े आ रहे हो इतने greater आ रहे हो तब हमें prime factorization method से अगर is this you find करना है तो जो prime numbers 2, 3, 5, 7, 11, 13 3, 17, 19 जो भी prime numbers है इन सभी से हमें उन नंबर्स को डियाइड करके चेक करना पड़ेगा और तब दिक्कत आएगी क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा समय लगेगा तो तब हम इस मेतर से डियाइड नहीं कर सकते ज़्यादा से ज़्यादा आप 19 तक चेक करिए या 29 तक चेक करिए फिर उसके बाद जो है टेबल तो नहीं आते फिर हर एक से हर एक नंबर से डियाइड करके चेक करना पड़ेगा तो बेतर है कि आप डिविजन मेतर से तब HCF फाइंड करे तो डिविजन मेतर से कब HCF फाइंड करना है शायद यह आपको पता चल गया होगा अगर जहां तक हमें टेबल आते हैं वहां तक डिवाइजर नहीं मिला तो डिविजन मेतर से हमें HCF फाइंड करना है तो इसके बाद और भी है HCF के मतलब तीन नंबर दे दिये तो कैसे डिविजन मेतर से HCF फाइंड करना है तो देखे अगर तीन नंबर से तो फिर्स्ट दो नुम्बर का HCF फाइंड करिए जो HCF आ गया उसी के साथ तिसरी नुम्बर का HCF फाइंड करिए दोनों का तो यह तीनों का हैस्ट कौन फैक्टर हो जाएगा तो कभी हम बाद में एक्जामपल लेंगे टेक्स्ट बुक में तो यही दिया गया है तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों आगे जो वीडियो होगा उसमें हम प्रैक्टिस इट 13 में ELCM के क्वेशन स्वाल करने वाले हैं और फिर उसके बाद है प्रैक्टिस इट 14 तो ठीक है थैंक्यू